So hello friends, once again welcome to our YouTube channel nursing education. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं National Health Mission Department of Family Health and Family Welfare Government of Madhya Pradesh के बारे में। दोस्तों कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की जो वैकेंसीज थी जिसका Notification पहले आया था हाल ही में, जिसके फॉर्म भी कंप्लीट भर चुके हैं और उन्होंने अभी दो पोस्टें निकाली थी अलग अलग। एक तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट थी CHO के लिए और दूसरी थी जिन्होंने जो है सीसीएस नहीं किया उनके लिए अलग से सीसीएस करवा के फिर पोस्टिंग देना, तो वो दोनों पोस्टें थी। अब न्यू एक अपडेट आया है मध्य प्रदेश जो कि CHO की ओर से, मध्य प्रदेश एनएचएम की ओर से भोपाल, जिसकी डेट दे रखी है, आज का Notification है जिसको 19 फरवरी 2021 को रिवाइज Notification जारी किया है। तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि पहले का जो Notification था उसमें 1680 जो वैकेंट सीट थी वो छः मंथ की ब्रिज कोर्स के लिए थी और 1890 पोस्टें थी वो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, मतलब कि जो BSc nursing fourth year and post basic nursing second year जो कर रहे थे उन कैंडिडेट के लिए थी 1890 पोस्ट। बट इन्होंने अभी क्या किया है करेक्शन, तो इन्होंने ये करेक्शन किया है कि जो 1890 पोस्टें थी जो कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट थी उनको फ़िलहाल के लिए कैंसिल किया गया है। तो वो उन्होंने जो फॉर्म भरे हैं उनके लिए सबके कैंसिल है। अभी फिर से रिवाइज इन्होंने वैकेंसीज़ को कुछ इंक्रीज़ किया है, फिर से फॉर्म ओपन किया है और उसको डेट भी इसमें दे रखी है, अपन बात करेंगे। तो इन्होंने फ़िलहाल जो टोटल पोस्टें हैं वो दोस्तों 2850 पोस्ट यहाँ पर मेंशन कर रखी है। अलग अलग इस इन्होंने बताया कि इतनी कैटेगरी वाइज अलग अलग पोस्टें हैं, तो यहाँ पर सारी चीज़ मेंशन कर रखी है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन दोस्तों रहेगी, आपके पास जीएनएम है, पोस्ट बेसिक नर्सिंग है या फिर बीएमएस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये शर्त है कि 19 फरवरी 2021 से पहले पहले ये कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आपका रजिस्ट्रेशन किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल से है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर वो एमपी जो है उसमें चेंज करवाना पड़ेगा, ये उन्होंने की पहले की जो गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग चलेगा। बाकी कैंडिडेट है जो कि 19 फरवरी 2021 से पहले पहले इंटर्नशिप यदि कंप्लीट नहीं है तो उनको एलिजिबल नहीं माना जाएगा। यदि BSc nursing, post basic nursing, GNM और BMS candidate whose internship is not complete as an 19 February 2021 shall not be eligible. तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि आपकी यदि इंटर्नशिप 19 फरवरी 2021 से पहले पहले कंप्लीट है तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म है ये कब से आ, कब तक चलेंगे ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो ऑनलाइन 28 फरवरी 2021 को आ, लास्ट डेट रहेगी, 28 फरवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने सीसीएस के लिए पहले अप्लाई किया था वो अभी अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि उन्होंने अभी तक शायद कंप्लीट नहीं है। जिसके भी सीसीएस यदि कंप्लीट है तो वो अप्लाई कर सकते हैं।
दोबारा से सी सी एस सॉरी जिनके कंप्लीट नहीं है वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जिनके कंप्लीट है उनके लिए डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं है, वापस से यहाँ पर सी सी एस आपको करना पड़ सकता है, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान में रखना। ये ओनली सी सी एस करने के लिए होगी, उसके बाद में आपको पोस्टिंग मिलेगी, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट को कैंसिल कर दिया गया है। Other conditions rules and remain जो भी है वो सेम था। अभी आपको फॉर्म भरने के लिए दोस्तों इस वेबसाइट पर जाना होगा, W W dot SAM dot co dot in, इस पर जाकर आप फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म की लास्ट डेट मैंने बता दिया आपको कि वो रहने वाली है अट्ठाईस फरवरी 2021। तो ये थी आज के इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन, मुझे लगा आप तक शेयर करनी चाहिए, तभी मैंने हर एक वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। ऐसे ही वीडियोस और पाने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को Like कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। मिलते हैं और किसी एक ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you friends.